Aadhaar card में password कैसे डालते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास भी आधार कार्ड इस तरीके से है और उसको आप ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे लिख के आ रहा दिस फ़ाइल इज़ प्रोटेक्टेड और आपको अपना जो password है वो पता नहीं है कि आप यहाँ पे क्या password डाल दें जिससे आपका आधार कार्ड ओपन हो जाए। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने आधार कार्ड में यहाँ पे जो लिख के आता है, देखिए कुछ इस तरीके से दिस फ़ाइल इज़ प्रोटेक्टेड और नीचे password डालने के आ रहा तो यहाँ पे आपको क्या डालना है, कैसे password डालना है जिससे आपका आधार कार्ड ओपन हो जाए। तो इसके लिए आपको बता दूं कि आप जिनका भी आधार कार्ड यहाँ पे ओपन कर रहे हैं उनका नाम और बर्थ ईयर आपको स्पेलिंग के साथ में पता होना चाहिए, उसी से आपका password यहाँ पे बनेगा और उसी से आपका आधार कार्ड ओपन होगा। तो आपको एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि आपका अपना जो password है वो कैसे बनाना है। एग्जाम्पल के लिए आप जिनका आधार कार्ड डाउनलोड कर रहे हैं उनका नाम महेश कुमार है, तो आपको password कैसे बनाना है, M A H E first के फोर फोर डिजिट आपको यहाँ पे लेना, फर्स्ट के फोर डिजिट आपको लेना है और इसके बाद बर्थ ईयर डालना है। जैसे आपका महेश कुमार है तो आपका password हो जाएगा यहाँ पे फर्स्ट के फोर डिजिट नाम के हम ले ले लिए हैं एम ए एच ई और बर्थ ईयर हम यहाँ पे डालेंगे इस तरीके का password बना के तो हमारा आधार कार्ड ओपन हो जाएगा। मान लीजिए आपका नाम में जो डिजिट है वो थ्री डिजिट ही है, जैसे आपका नाम राम कुमार है, कुमार आपका सर नेम हो गया, राम आपका मेन नेम हो गया, तो यहाँ पे आपको एक डिजिट आपको सर नेम से ले लेना है। जैसे आपका नाम राम कुमार है या राम प्रसाद है तो आपको एक डिजिट आप कुमार के से ले लीजिए, कुमार से ले लीजिए सर नेम से, तो आपका password हो जाएगा आर ए एम और यहाँ पे जो के पड़ा हुआ है ये कुमार से हमने एक डिजिट लिया है। और आपका अगर प्रसाद आता है तो यहाँ पे आप पी लगा लीजिए और इसके बाद आप अपना बर्थ ईयर इस तरीके से password बना के आप डालिएगा तो जो आपका आधार कार्ड है वो ओपन हो जाएगा। मान लीजिए कि एक एग्जांपल और है, आपका नाम अगर R dot M dot Kumar करके इस तरीके से आप नाम लिखते हैं तो आपका ये डॉट है ये डिजिट गिना जाएगा, तो आपका password होगा आर डॉट एम डॉट और इसके बाद बर्थ ईयर डालिएगा, आपका जो आधार कार्ड है वो ओपन हो जाएगा। मान लीजिए कि आपके नाम में सर नेम नहीं है और आपका जो नेम है वो थ्री डिजिट में ही है। मान लीजिए कि एग्जांपल के लिए आपका नाम साई है और सिर्फ तीन ही डिजिट है आपके नेम में, तो आप तीन ही डिजिट डालिए कैपिटल लेटर में एस ए आई और इसके बाद आप अपना बर्थ ईयर डालिए, आपका आधार कार्ड यहाँ से ओपन हो जाएगा। कई बार आपके आधार कार्ड में आपका जो बर्थ ईयर होता है वो सही नहीं पड़ा होता है, गलत पड़ा हुआ होता है, या आपका जो नाम की स्पेलिंग होती है वो गलत पड़ी हुई होती है और आपको पता नहीं होता है और आप password बना के डालते हैं तो आपका password मैच नहीं होता और आपका आपका आधार कार्ड ओपन नहीं होता है। तो आपके पास जो नामांकन पर्ची वगैरह हो, इनरोलमेंट पर पर्ची वगैरह हो, उससे आप कंफर्म कर लीजिए कि आपका जो नेम है वो आधार कार्ड में क्या पड़ा हुआ है। जो आधार कार्ड में आपका नाम पड़ा होगा, जो आपके आधार कार्ड में बर्थ ईयर पड़ी होगी, उसी से आपको password बनाना है और वही डालिएगा, तभी आपका आधार कार्ड ओपन होगा।